Hey guys, welcome to my channel Somya tarot card reading. और इस समय की क्या एनर्जी है डियर गाइस, आपके पर्सन की, आपके पार्टनर की, देखते हैं Tarro card में। चैनल को लाइक सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा अगर आपको मेरी रीडिंग समझ आती है, पसंद आती है नोटिफिकेशन के लिए। एंड जनरल है ये रीडिंग एंड टाइमलेस है। तो जो आपके पार्टनर हैं उनकी जो फीलिंग्स हैं, जो एनर्जी है, वो आपको लेकर क्या हो रही है। और अगर आप दोनों के बीच में इस समय पर कांटेक्ट नहीं है, आप लोग बात नहीं कर रहे हो और आप लोगों के बीच में कोई भी एनर्जीज़ नहीं है इस समय पर, किसी भी तरह का कोई कांटेक्ट नहीं है, तो क्या सोच रहे हैं आपके पार्टनर आपके बारे में और उनके मन में, उनके दिमाग में आपको लेकर क्या फीलिंग्स चल रही हैं। सो एनर्जीज़ को देखेंगे। नाम ले लीजिएगा आप अपने पर्सन का ताकि एनर्जीज़ आपके साथ कनेक्ट हो। ओके, तो यहाँ पर आ, यहाँ पर आ, जो कार्ड है उसमें कहीं ना कहीं जो आपके पार्टनर की एनर्जी आ रही है, इसका मतलब पूरी तरीके से आपके जो पर्सन है आपके पास्ट के रिलेशनशिप के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। उनकी फीलिंग्स यहाँ पर शो हो रही हैं कि पास्ट के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं। उसी चीज़ यहाँ पर ये भी निकल कर आ रही है कि यहाँ पर ये जो एनर्जीज कह रही है कि आपके जो पार्टनर है उनके साथ आपका पास्ट का रिलेशनशिप भी यहाँ पर नज़र आ रहा है। दूसरी चीज़, आप लोगों के बीच में जो एनर्जीज़ है वो इस समय पर डिस्टर्ब एनर्जीज़ हो रही है, रुकी हुई एनर्जी हो रही है और स्टक एनर्जीज़ है। लेकिन आपके जो पार्टनर हैं वो आपके बिना बहुत ज़्यादा अपनी लाइफ में अकेलापन महसूस कर रहे हैं। उनकी ये फीलिंग्स यहाँ पर नज़र आ रही है। और इस समय अगर आपके बीच में कोई भी कांटेक्ट नहीं है तो एनर्जीज़ यहाँ पर पूरी तरीके से आपके पार्टनर की उनको अकेला कर रही है, ठीक है। दूसरी चीज़, यहाँ पर कुछ निगेटिव एनर्जीज़ मुझे फील हो रही हैं, वाइब्रेट हो रही हैं आपके आसपास या फिर आपके रिलेशनशिप के पूरी तरीके से आपके रिलेशनशिप में एक निगेटिव एनर्जीज़ यहाँ पर फील हो रही हैं, जिसकी वजह से भी आपका जो रिश्ता है वो पूरी तरीके से स्टक हो गया है। जैसे कि आ, आपको ऐसा महसूस भी हो रहा होगा कि जैसे आपके रिलेशनशिप को नज़र लगी हुई है या फिर कुछ ऐसी एनर्जीज, सडन नेगेटिव एनर्जीज़ जो है वो आपके रिश्ते को, क्योंकि अगर किसी भी चीज़ में सडन चेंज आता है, अगर कोई भी चीज़ फ्लो में जा रही है और बहुत अच्छे से वर्क कर रही है या बहुत अच्छे से आपका रिश्ता वर्क कर रहा है, सब कुछ आपके रिलेशनशिप में ठीक है ढंग से, है ना, फ्लो में जा रहा है, और सडन ही अगर आपका रिश्ता ब्रेक हो जाता है तो कहीं ना कहीं कुछ एनर्जीज़ ऐसी होती हैं जो कि शो नहीं होती हैं, लेकिन वो एनर्जीज़ पूरी तरीके से रिलेशनशिप को या फिर लाइक किसी भी चीज़ को, लाइक आपकी करियर है, बहुत से लोग आते हैं मेरे पास, करियर चल, अचानक से करियर में एफर्ट्स डाल रहे थे, सब कुछ सही चल रहा था, बट अचानक से करियर में अप एंड डाउन हो गया, करियर ख़राब हो गया, या फिर रिलेशनशिप में सब कुछ ठीक था, रिलेशनशिप ख़राब हो गया। और कुछ ऐसी एनर्जी लोग भी आते हैं जो मतलब बहुत ज़्यादा जिनकी लाइफ में मतलब हमेशा से प्यार की कमी ही रही है, तो ये भी एनर्जीज़ यहाँ पर दिख रही है। और इस समय अगर आप मुझे देख सुन पा रहे हो तो एनर्जीज़ यहाँ पर कुछ लोगों की ऐसी आ रही है कि बहुत ज़्यादा एफर्ट्स डालने के बाद भी आपके रिलेशनशिप में बिल्कुल भी सक्सेस नहीं मिल रही है। एफर्ट्स आप डाल रहे हो, बहुत एफर्ट्स डाल रहे हो, और ये एक बात ये भी है कि ऐसा नहीं है कि ये इंसान आपसे प्यार नहीं करता है और इस इंसान को आपकी परवाह नहीं है। ये पार्टनर भी आपको प्यार करते हैं, इनको आपकी परवाह है जो कि यहाँ पर साफ तौर पर दिख रही है, तभी ये आपके बारे में सोच रहे हैं। इनकी एनर्जीज पूरी तरीके से आपकी तरफ दिख रही है, लेकिन आप लोगों को पूरी तरीके से आप लोग निगेटिव एनर्जीज़ के द्वारा दूर हो रहे हो, स्टक एनर्जीज़ के द्वारा दूर हो रहे हो। आपके पार्टनर के मन में भी आपको लेकर बहुत ज़्यादा गलतफहमियाँ हो गई हैं, जो कि यहाँ पर आज आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा इस समय पर सोच रहे हैं। पीछे पास्ट आप देख रहे हो, मतलब पास्ट से रिलेटेड रिलेशनशिप भी आप लोगों के बीच में दिखाई दे रहा है। पास्ट से रिलेटेड मतलब जन्मों जन्मों का रिश्ता, और पास्ट में भी आप लोग बहुत अपनी लाइफ में एंजॉय किया है, अपने रिलेशनशिप में बहुत एंजॉय किया है, बट सडन आपका जो ये जो पर्सन है, ये सडन ही आपका पर्सन आपसे दूर हो गया। ये चीज़ यहाँ पर मुझे दिख रही है, शो हो रही है। और ओवर थिंकिंग भी आज आपके पार्टनर आपको लेकर बहुत ज़्यादा मतलब उनके दिमाग में आप बहुत ज़्यादा चल रहे हो, ये चीज़ भी यहाँ पर दिख रही है। देखिए यहाँ पर एनर्जीज़ में आ, कहीं कहीं एनर्जीज़ ऐसी हो रही हैं, अगर मैं आपकी एनर्जीज़ को देखूँ तो आप पेशेंस नहीं रख पा रहे हो, मतलब जैसे कि धैर्य नहीं हो पा रहा है आप पर, रुका नहीं जा रहा है, क्योंकि आप हर टाइम अपने पार्टनर के बारे में भी सोचते रहते हो। मैं देख रही हूँ कि आप आ, कई तरीके से आप सोशल मीडिया पर या फिर उनके बारे में जानने के इच्छुक हो कि आखिर इनकी लाइफ में चल क्या रहा है। आ, कहीं कहीं मैं देख रही हूँ कि आपको ऐसा फील हो रहा है कि जो आपके पार्टनर हैं वो आपके बिना बहुत ज़्यादा खुश हैं और अपनी लाइफ में बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं, एकदम लाइफ को जी रहे हैं। लेकिन मैं आपको यहाँ पर बता दूँ कि ऐसी एनर्जीज़ आपको शो हो रही है, क्योंकि जो चीज़ें आपको दिखाई जा रही हैं आपके रिलेशनशिप में ऐसा यहाँ पर शो नहीं हो रहा है मुझे।
असलियत क्या है? असलियत कुछ और ही है आपके रिश्ते की। असलियत यहाँ पर जो दिख रही है वो यहाँ पर आपके पार्टनर, मैंने बोला आपको कि कुछ एनर्जीज ऐसी हो रही हैं आपके रिश्ते को लेकर जो अटक गई हैं। जैसे कि आपका रिलेशनशिप एक तरीके से आप कंप्लीट रिलेशनशिप में थे जिसमें कोई भी बाउंडेशन नहीं थी और कोई भी स्ट्रेस नहीं था। पार्टनर को आपकी सारी बातें पता थी, आपको पार्टनर की सारी बातें पता थी। एक दूसरे को लेकर आप बहुत ज़्यादा मतलब हंड्रेड परसेंट श्योर थे कि हाँ ये इंसान तो मेरा है, मेरा ही रहेगा। और अभी भी आपके पार्टनर की एनर्जी जो आपको शो कराई जा रही है, या फिर कुछ फ्रेंड्स या कुछ लोग या कुछ ऐसी चीज़ों के द्वारा आप ये देख रहे हो कि वो अपनी लाइफ में हैप्पी है, वो तो अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहा है। आपका पर्सन, चाहे मेल पार्टनर हो आपके, चाहे फीमेल पार्टनर हो, ये चीज़ें यहाँ पर दिखाई दे रही हैं कि बहुत ज़्यादा आपको ये चीज़ें शो कराई जा रही है, लेकिन ऐसा नहीं है। आपके पार्टनर इस समय पर भी आप ही को लेकर उनकी फीलिंग्स ट्रू हैं, आपको ही लेकर आपका पार्टनर का दिमाग में बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है और कहीं ना कहीं जो रिलेशनशिप आपका इस समय स्ट्रक हो गया है या आप लोग दूर हो गए हो, उसमें भी आपके पर्सन काफ़ी ज़्यादा मतलब इस समय आ, बहुत ज़्यादा परेशान है, एक निगेटिव एनर्जीज भी यहाँ पर फील कर रहे हैं। पेशेंस का कार्ड है जो कि आपके लिए पूरी तरीके से यहाँ पर आया है और पेशेंस का कार्ड यहाँ पर ये भी कह रहा है कि आपके द्वारा आया हुआ है कि आप बिल्कुल भी आपको पेशेंस नहीं हो रहा है और आपको लग रहा है कि ये पर्सन पूरी तरीके से अब आपके साथ नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में जा चुके हैं और अब कभी ये कांटेक्ट नहीं करेंगे। ऐसी एनर्जीज़ आपकी हो रही है और ये जो एनर्जीज़ आपकी हो रही हैं, ये एनर्जीज़ आपकी नहीं है, ये कुछ नेगेटिव एनर्जीज़ हैं जो इस तरीके से आपके माइंड में नेगेटिव थॉट्स आ रहे हैं और यही नेगेटिव थॉट्स, यही नेगेटिव एनर्जीज़ आपके रियूनियन को और एक लंबा पेश मतलब वेट करवा रही हैं। ठीक है, मतलब समटाइम्स जैसी आप एनर्जीज होगी आपकी, चीज़ें आपकी वैसे ही होती चली जाएंगी। अब आपके मन में क्या आ रहा है कि आपके पार्टनर खुद तो बहुत खुश हैं, फुल एंजॉय कर रहे हैं और उन्हें अब आपकी परवाह नहीं है। उन्होंने तो आपसे ब्लॉक कर दिया है, बात करना बंद कर दी है, पास्ट में रिलेशनशिप भी खूब रखा, बातें भी खूब की, फुल आपके साथ एंजॉय किया, ऐसा आपको फील होता है, रिलेशनशिप रखा, झूठे वादे किए और कहीं कहीं दिख रहा है मैरिज से रिलेटेड कमिटमेंट भी दिए, है ना, और शादी भी कहीं कहीं दिख रहा है, लेकिन वो सारी बातें अब आपको ऐसा लग रहा है कि इस टाइम पर जब आपका रियूनियन की एनर्जीज़ होते हुए भी आप लोगों के बीच में नेगेटिव एनर्जीज़ हो रही हैं और रियूनियन नहीं हो रहा है, तो आपको लग रहा है कि अब ये सारी बातें आपके पर्सन की झूठ थी और वो सच नहीं थी। वो अपनी लाइफ में जी रहे हैं, खुश हैं और आपसे उन्हें अब कोई मतलब नहीं है। ये चीज़ों को आप सोच रहे हो, थॉट्स ऐसे हो रहे हैं, निगेटिव थॉट्स हो रहे हैं। और ये जो निगेटिव थॉट्स या निगेटिव माइंड हो रहा है, जो कुछ भी अच्छा सोचने ही नहीं दे रहा है, तो वो निगेटिव एनर्जीज भी सेंड हो रही हैं सेम टू सेम आपके पार्टनर को, ठीक है। तो इसलिए सिचुएशन आपकी जो है वो यहाँ पर इस तरह की हो रही है, जबकि आपके पार्टनर आपको लेकर सेंसिटिव एनर्जीज में शो हो रहे हैं, इमोशनली हो रहे हैं, फीलिंग्स उनकी भी लो आ रही हैं आपको लेकर। कुछ ऐसे डिसीज़न हैं जो वो लेते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा उन डिसीज़न की वजह से माइंड उनका बहुत अपसेट हो रहा है। तो ये एनर्जीज़ यहाँ पर हो रही हैं, ठीक है, आपकी इस समय पर आपके पार्टनर की और आपकी भी, ठीक है। दूसरी चीज़ यहाँ पर the fool का कार्ड है एंड यहाँ पर जो कार्ड है उसके अकॉर्डिंग जो आपके पार्टनर हैं वो कहीं ना कहीं जो इस समय आपको रिश्ता होने के बाद भी, इतना लंबा रिलेशनशिप होने के बाद भी, क्योंकि मैं कहीं कहीं क्या देख रही हूँ, क्योंकि जनरल रीडिंग है, शायद इस तरह की एनर्जीज इसलिए ज़्यादा बन रही हैं, कहीं कहीं मैं देख रही हूँ कि आपके पार्टनर पूरी तरीके से आपकी लाइफ में आने को तैयार हैं और वो कुछ ऐसी इस तरह की एनर्जीज भी यहाँ पर आ रही हैं, जैसे कि आपके पार्टनर पहले आपको इतना नहीं समझते थे जितना वो आपको आप समझने लगे हैं जब नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन हुआ है, ठीक है। क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ऐसी गलतियाँ आपके पार्टनर से हुई हैं, आप यहाँ पर एनर्जीज़ को भी अगर देखोगे ध्यान से तो चीज़ें आपको अच्छे से समझ आएंगी। आपके पार्टनर से खुद कुछ गलतियाँ हुई हैं, कुछ मिस्टेक्स, ये मिस्टेक्स उनकी पास्ट की भी हो सकती हैं, कोई पास्ट की पुरानी मिस्टेक, उनसे कुछ गलतियाँ हो गई थी जो अचानक उनके सामने आ गई हैं, या पास्ट की कुछ ऐसी गलतियाँ थी जो उनका पीछा ही नहीं छोड़ रही हैं, है ना, आपके पार्टनर की, जबकि वो आपके साथ जीना चाहते हैं, जबकि वो आपके साथ रिश्ता रखना चाहते हैं, वो आपके साथ रहने को तैयार हैं, है ना, मेंटली फिज़िकली वो आपको आपके साथ खुश हैं, हैप्पी हैं, ठीक है, वो आपको नहीं दूर जाना चाहते हैं, उनकी फीलिंग्स जुड़ी हैं। लेकिन यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें आपके पार्टनर के सामने मेरे को आ रही हैं जो उनका कुछ ऐसी चीज़ें, तो कुछ ऐसी मिस्टेक्स कुछ ऐसी गलतियाँ जो आपके पार्टनर को का पीछा नहीं छोड़ रही हैं, ठीक है, और आपके पार्टनर उन चीज़ों से पूरी तरीके से पीछा छुटाना चाहते हैं, ठीक है। आपके पार्टनर पूरी तरीके से चाहते हैं कि जो चीज़ें उन्होंने गलतियाँ की, या चाहे वो कोई भी गलती क्यों ना हो, चाहे कोई भी ऐसी चीज़ें जिनसे आज पर, जिससे उनकी कल की बात पर आज फ़र्क पड़ रहा है, ठीक है ना, मतलब कल आज सामने आ रहा है, कल का जो बीता हुआ कल था और उसमें जो उनके साथ जो चीज़ें हुई, जो उनके साथ परेशानियाँ आई, या जो आ, जो बर्डन उनके ऊपर डाले गए, ज़बरदस्ती के बर्डन जिनमें वो खुश भी नहीं थे, है ना, वो आज वो चीज़ें आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा हर्ट भी कर रही हैं, वो चीज़ें आपके पार्टनर को बहुत ज़्यादा परेशान भी कर रही हैं, और वो चीज़ों की वजह से आपके पार्टनर अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाहते हैं, लेकिन वो चीज़ें इस तरीके से उनके साथ चल रही हैं या उनके साथ मिक्स हो गई हैं कि उन चीज़ों की वजह से, उन बातों की वजह से वो आगे बढ़ते बढ़ बढ़ रहे हैं, जैसे कि मतलब तो भी उनको परेशानियां आ रही हैं, है ना। मतलब जैसे लाइक बर्डन है, कुछ भी ऐसी जिम्मेदारियां डाल दी गई पास्ट में कि तुम्हें ये करनी है, या उनकी बिना मर्ज़ी की उनकी शादी कर दी गई, है ना, ये भी चीज़ दिख रही है। आपके पार्टनर की मर्ज़ी नहीं थी पर फैमिली की वजह से उनकी मैरिज कर दी गई, या ये कुछ ऐसी चीज़ें जो पास्ट में कोई रिलेशनशिप था उनका, है ना, जो वो आज जब वो अपनी लाइफ आपके साथ जीना चाहते हैं और वो रिलेशनशिप उनका ठीक नहीं था, है ना, वो उसमें फंसे हुए थे, तो वो उससे मूव ऑन करके बाहर निकले हैं, ठीक है। लेकिन अब वो जब आपके साथ खुश थे, खुश हैं और आपके साथ अपनी लाइफ में आगे बढ़ना चाह रहे हैं, तब वो चीज़ें, वो मिस्टेक्स या कुछ ऐसी गलतियां जो उन्होंने आपसे अचानक आपको आपसे मूव ऑन कर लिया, या कोई कुछ ऐसी कंडीशन जिसमें आपने उनको समझाया, बहुत समझाया, लेकिन उन्होंने वो चीज़ें नहीं समझी और आपसे रिश्ता ब्रेक कर दिया, ख़त्म कर दिया। लेकिन आज ये पार्टनर आपके वापस से आपकी लाइफ में आना चाहते हैं, वापस से चाहते हैं कि आप जो है वो इन्हें संभाल लो, ठीक है। और उनको विश्वास भी है कि आप इन्हें संभाल लोगे, भले ही आपके साथ ये अपनी हर बात को इस टाइम पर शेयर नहीं करेंगे, क्योंकि कुछ ऐसी कंडीशंस दिख रही हैं जिस वजह से इनको चुप रहने पर मतलब मजबूर हो जाता है ना, जैसे कि समटाइम्स कि इंसान को लगता है कि अब चुप रहते हैं, है ना, नहीं फ़ायदा नहीं है कहने से, या फिर हार जाता है जब इंसान बहुत ज़्यादा, है ना, दूसरों की सुन के या बहुत सारी चीज़ों में ऐसे, तो वो क्या सोचता है कि अभी साइलेंस ही हो जाते हैं जब चीज़ें समझ नहीं आ रही हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे लेकिन थोड़ा सा समझ कर, तो ये दिख रहा है। तो इस समय ये ऐसी कंडीशन में, ऐसी सिचुएशन में फंसे हुए हैं अपनी ज़िंदगी में, अपनी लाइफ में, कि ये ना तो ढंग से आपको आंसर कर पा रहे हैं, ठीक है, और ना ही आपके साथ अपनी प्रॉब्लम को डिस्कस कर पा रहे हैं। हालांकि इन्हें पता है कि आप इनका साथ ही दोगे, किसी भी चीज़ में आकर ही आपसे बात करेंगे या आप इनको सपोर्ट ही करोगे, बट ये नहीं चाहते हैं कि आप परेशान हो इनकी वजह से। तो ये पार्टनर आपके मेल भी हो सकते हैं, फीमेल पार्टनर भी हो सकते हैं, ये चीज़ को आप समझना होगा। लेकिन ये जो इस समय आपसे बात नहीं कर रहे हैं, इस समय ये बिल्कुल शांत होकर बैठे हुए हैं पार्टनर आपके, और ज़्यादा से ज़्यादा अगर आप इनसे कोशिश करोगे तो ये आपको बहुत ज़्यादा इस समय इग्नोर भी करेंगे, क्योंकि ये नहीं चाहेंगे। इग्नोर करने का जो मुझे रीज़न दिख रहा है वो मतलब क्या हो रहा है ना कि ये नहीं चाहते हैं कि ये आपसे ज़्यादा बोले, क्योंकि इस समय इनकी लाइफ में एक तरीके से तूफ़ान टाइप का आया हुआ है, जिसको इन्हें लग रहा है कि ये खुद अपनी चीज़ों को ठीक कर लें, उसके बाद आपसे डिस्कस करें या आपको बताएं। एक चीज़ ये। दूसरी चीज़, इग्नोर जो आपको कर रहे हैं और आपसे ढंग से बात नहीं कर रहे हैं और ब्लॉक आपको मान लीजिए कर दिया है, तो उसके पीछे भी कहीं ना कहीं जो चीज़ें दिख रही हैं वो एक गुस्सा और एक जो चिड़चिड़ापन इनका, जो मूड स्विंग हो जाना या बात करना लेकिन बात सही से नहीं करना, है ना, तो ये चीज़ें भी क्या हो रही है कि आपसे इनकी बहस हो जाना या आपको इग्नोर नहीं कर रहे हैं तो आप भी इनको बोल रहे हो और बात ये आपको बता नहीं रहे हैं, या तो आपको बता दें प्रॉपर तरीके से, बात बता नहीं पा रहे हैं, इग्नोर कर रहे हैं, आपसे बात हो रही है तो आपको अवॉइड कर रहे हैं या सही ढंग से आंसर नहीं कर रहे हैं, तो इस वजह से आपसे भी प्रॉब्लम्स हो रही हैं, रिलेशनशिप डिस्टर्ब हो रहा है। तो ये कंडीशन आपके पार्टनर को एक तरीके से उलझा कर रखी हुई है, उलझ गए हैं वो खुद की ही चीज़ों में। ये चीज़ यहाँ पर आपके पर्सन की शो हो रही है।
और यहाँ पर ये कार्ड ये भी कह रहा है कि ये इंसान, ये पर्सन ट्रू है आपके लिए। मतलब कहीं ना कहीं अगर मैं आपके एनर्जीज को देख रही हूँ, अगर मैं आपके एनर्जीज को देख रही हूँ तो एक तरीके से आप इन्हें ट्रू पार्टनर नहीं समझ रहे हो। तो ये एनर्जीज यहाँ पर आ रही है। स्वभाव में भी आपके पार्टनर के इस समय एक चिड़चिड़ापन आप देख रहे होगे, जिस समय यहाँ पर देख रही हूँ Tarro card में, आप भी महसूस कर रहे होगे उनका चिड़चिड़ापन और गुस्सा, गुस्सा बहुत ज़्यादा उनको आ रहा होगा। अच्छा, एक चीज़ और भी यहाँ पर दिख रही है, आपके पार्टनर के मन में आपको लेकर भी एक डर है, बहुत भयंकर डर, क्योंकि उनको क्या लग रहा है कि जैसे कि आप लोग के बीच में इस समय नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन है, ठीक है, आप लोग के बीच में बात नहीं हो रही है, बिल्कुल भी बात नहीं हो रही है। आप लोग के बीच में अगर बात हो भी रही है तो बहुत ज़्यादा वो आपको क्लियरिटी नहीं दे पा रहे हैं। ये चीज़ को मैं यहाँ पर देख रही हूँ। एग्जॉशन देख रहे हो आप, ये हालत हो रही है आपके पार्टनर की। घुट घुटन होती है ना एक इंसान की मन में घुटन, वो घुटन हो रही है आपके पार्टनर को। तो जैसे भी आपको बता रही थी कि उनके मन में एक डर है आपको लेकर। डर क्या है कि वो अपनी चीज़ें आपको बता नहीं पा रहे हैं, ठीक है। अगर वो आपसे बात भी कर रहे हैं तो उनको क्या लग रहा है कि वो चाहते हैं आपको क्लियरिटी देना, वो बोलना चाहते हैं आपको साफ-साफ कि हाँ भाई मैं तुमसे रिश्ता रखना चाहती हूँ या मैं तुमसे ही रखना चाहता हूँ, मैं किसी और से रखना ही नहीं चाहता। लेकिन जो पीछे से उनको जो इस तरह की परेशानियाँ जो मैं यहाँ पर देख रही हूँ, मैंने आपको बताई हैं, वो चीज़ें उनको तनाव दे रही हैं। अब उनको क्या लग रहा है कि अगर वो आपको क्लियरिटी दे देते हैं, ठीक है, क्योंकि अगर आपसे बात भी कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर कुछ लोगों की एनर्जीज मुझे क्या आ रही है आप में से कि वो बात कर रहे हैं, सब कुछ है, लेकिन आपके कहने के बाद भी वो आपको क्लियरिटी नहीं दे रहे हैं और आप उनसे क्लियरिटी मांग भी रहे हो, डायरेक्टली भी और इनडायरेक्टली भी, लेकिन वो क्लियरिटी नहीं दे रहे हैं। बात घुमा देना या फिर कल पे टाल देना, फैमिली पे टाल देना, या कुछ ऐसी बातें कह देना जो कि आपको समझ नहीं आ रही हैं। आपको लग रहा है कि पता नहीं ये जो पर्सन है ये मतलब क्या कर रहे हैं, ये इतना पुराना रिलेशनशिप, इतना पुराना टाइम, इतने इतने हम साथ साथ रहे, है ना, जो उन्होंने कहा वो आपने माना, आपने तो मतलब सभी कुछ दे दिया इनको अपना, है ना, फिर भी आपके अपने नहीं हुए। तो आपके मन में भी एक इस चीज़ को लेकर आपके मन में भी एक स्ट्रेस और एक फीलिंग्स बैड, फीलिंग लो, है ना, ये सारी चीज़ें भी आपके मन में बहुत तेज़ी से लग रही हैं और आप इन चीज़ों के बारे में बहुत ज़्यादा सोच रहे हो। तो कहीं ना कहीं ये सामने होकर भी आपके साथ आपको ब्लॉक करके रखा हुआ है, कहीं कहीं दिख रहा है बिल्कुल ही ब्लॉक कर दिया, एक जगह से नहीं हर जगह से ब्लॉक कर दिया। चाहते हुए भी आपसे अपनी फीलिंग शेयर नहीं कर पा रहा है पर्सन, घुटन है उसके अंदर, रियूनियन चाहता है वो, रियूनियन चाहती हैं ये पर्सन आपकी, ठीक है। आपको बहुत प्यार करती हैं ये, इनके दिल में आपके लिए बहुत प्यार है, बहुत मोहब्बत है, लेकिन उसके बाद भी इनके मन में आपको लेकर बस एक यही चीज़ बनी रहती है कि आप इनको सपोर्ट करोगे कि नहीं करोगे, आप इनको आ, कहीं ऐसा ना हो कि ये आपसे कुछ कहें तो आप आप नाराज़ हो जाओ, या कुछ ऐसी बातें इनके और आपके बीच में होती हों जिसकी वजह से ये भी स्ट्रेस में आए, आप भी स्ट्रेस में आओ, है ना। या ये आपको अपनी चीज़ें मतलब कहीं कहीं इनको ऐसा लग रहा है इनकी चीज़ों को देखकर कि ये आप, आप मतलब आपके साथ बहुत खुश हैं, आपके रिश्ते के साथ बहुत खुश हैं, आप इनको बहुत पसंद हो, लेकिन इनको इनके मन में जो एक डर है वो डर यहाँ पर ये दिखाई दे रहा है कि इनको लग रहा है कि नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में इतने टाइम से ये आपको कमिटमेंट दे नहीं रहे हैं, क्लियरिटी दे नहीं रहे और इतने दिनों से इन्होंने आपको ब्लॉक भी कर रखा है, बात भी नहीं कर रहे, तो कहीं ऐसा ना हो कि आपकी लाइफ में कोई और आ जाए इस टाइम पर। अगर आपकी लाइफ में कोई और आ गया तो ये क्या करेंगे, क्योंकि अपनी बात की वजह से, क्योंकि क्या हो रहा है ना कि अगर उन्होंने आपको ब्लॉक किया है तो पीछे से घुट रहे हैं ये, एग्जॉशन, तनाव, स्ट्रेस। पर्सन रियूनियन चाहने के बाद भी आप इनको देखो, आप ये कितना स्ट्रेस में है, कितना उदास हैं ये, सारा दिन आप ही के बारे में सोचते रहते हैं, दिन रात इनके दिमाग में आप चलते रहते हो, है ना। लेकिन अपनी चीज़ें आपके साथ शेयर नहीं कर पा रहे हैं, चाहकर भी शेयर नहीं कर पा रहे हैं। और डर क्या है इनको आपके लिए, बहुत डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि आप इतने दिनों के नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में ढंग से ये बोल नहीं रहे हैं, ढंग से बात नहीं कर रहे हैं, ढंग से क्लियरिटी नहीं दे रहे हैं, कहीं ऐसा ना हो कि आपकी लाइफ में कोई और आ जाए और आप अपनी लाइफ में उसके साथ अपना रिश्ता बना लो या न्यू बिगनिंग उसके साथ कर लो और इन्हें भूल जाओ। क्योंकि आप खुद सोच के देखो, इतने दिनों से आपसे इन्होंने बात नहीं की है, आपसे बोल नहीं रहे, आपको कोई कमिटमेंट भी नहीं दे रहे, जो दिया था उसको भी इन्होंने ब्रेक कर दिया, है ना। कह भी नहीं पा रहे हैं कि मुझ पर इतनी प्रॉब्लम्स हैं, मैं इतना ज़्यादा परेशान हूँ, स्ट्रेस में हूँ, परिवार वालों का फोर्स है, कठिनाइयाँ हैं, फाइनेंस को लेकर परेशानियाँ हैं, करियर को लेकर स्ट्रेस है, ये सब चीज़ें नहीं कह पा रहे हैं, कुछ नहीं कह पा रहे हैं, बोल कुछ पा नहीं रहे हैं, लेकिन अंदर ही अंदर एकदम से एग्जॉशन में है, स्ट्रेस में है।
और घुट रहे हैं। सोशल मीडिया पर भी आपको बहुत देखते हैं, मैं ये देख रही हूँ। अच्छा, एक चीज़ और भी दिख रही है यहाँ पर, सामने से नहीं जताते हैं ये आपको, सामने से नहीं जताते हैं ये, इन्हें प्यार है कि इन्हें मोहब्बत है। नहीं, पहले तो पहले तो सारी चीज़ें बताते थे आपको, इतनी सी बात भी होती थी ना तो बढ़ा के बोलते थे। मन में प्यार होता था तो दस बार बोलते थे, फीलिंग्स लव होती थी तो सौ बार बोलते थे। प्यारा रिश्ता था ना आपका। लेकिन अब क्या है ना कि अपने प्यार को भी छुपाते हैं, अपनी बात को छुपा रहे हैं, अकेले सारी चीज़ों को फेस कर रहे हैं। तो ये सिचुएशन आपके पार्टनर के इस समय बहुत ज़्यादा हो रही है और वो काफ़ी ज़्यादा इस समय जो निगेटिव एनर्जीज़ हैं उनमें भी पूरी तरीके से स्ट्रक हो गए हैं। ठीक है, new beginning, new vision, understanding. राशियाँ बताती हूँ मैं आपको। मैं कई बार आप लोगों से बात कर चुकी हूँ, जब आप में से बहुत सारे लोग मेरे पास रीडिंग के लिए आते हैं तो मैं सबसे पहले जब भी मेरे को लगता है कि हाँ कुछ एनर्जीज नेगेटिव हो रही हैं, आप बहुत नेगेटिव हो रहे हो, तो मैं एडवाइस ही सबसे पहले ऑरा क्लीन के लिए देती हूँ, क्योंकि उससे क्या होता है, ऑरा क्लीन से कि एनर्जीज शुद्ध हो जाती है, पवित्र हो जाती है। अब जैसे मैं डेली आपकी रीडिंग करती हूँ, मैं personal reading भी बहुत ज़्यादा करती हूँ, सब मेरे से बात करते हैं, तो जैसे मैंने किसी की हीलिंग की या कुछ इफ़ेक्ट है, है ना, तो ऐसी शक्तियाँ, ऐसी नेगेटिव एनर्जीज जो मुझ पर इफ़ेक्ट ना करें, उसके लिए मैं अपना ऑरा हमेशा क्लीन रखती हूँ। तो सैंड जैसे आपकी एनर्जीज़ को क्लीन करने के लिए मुझे खुद की एनर्जीज़ को भी सेव करना पड़ता है, मुझे अपनी एनर्जीज़ को भी कंट्रोल में रखना पड़ता है और अपना क्लीन करना पड़ता है। तो मेरे पास कई बार मुझे मेडिटेशन करते समय और हीलिंग करते समय दूसरों की या और क्लीन करते समय मुझे एनर्जीज़ खुद को नेगेटिव लगती है, क्योंकि आपको जो एनर्जीज़ जो आपके रिलेशन को नेगेटिव एनर्जीज़ इफेक्ट कर रही हैं, जो आपके पार्टनर पर एनर्जीज़ नेगेटिव इफेक्ट कर रही हैं ताकि आपका रिश्ता उनके साथ ब्रेक हो जाए, टूट जाए, वो नेगेटिव एनर्जीज़ नहीं चाहती हैं कि उनका कुछ भी भला करे या मैं उनकी एनर्जीज़ को शुद्ध करूं, मैं उनकी एनर्जीज़ को पवित्र करूं। तो ये सारी चीज़ें भी, तो यूनिवर्स सबसे बड़ा है और यूनिवर्स से बड़ा कुछ है ही नहीं। तो अपने अपने मन को बहुत पॉजिटिव रखें। तो जितनी भी सेंडिंग सेंडर होते हैं, जितनी भी एनर्जी सेंडिंग करने वाले होते हैं नेगेटिव एनर्जीज़ को, वो कहीं ना कहीं वापस से चली जाती हैं, रिमूव हो जाती है ऑटोमेटिकली।
मैं तो आ, हमेशा मतलब ऑरा क्लीन करने के लिए ही सलाह देती हूँ, हमेशा ऑलवेज। सबसे पहले ऑरा ही क्लीन करती हूँ। ऑरा क्लीन बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। ऑरा आपकी जितनी भी निगेटिव एनर्जीज़ हैं उनको शुद्ध कर देता है एकदम, अपने आप ऑटोमेटिकली उसी के पास चली जाती हैं एनर्जीज़ निगेटिव जो आपके ऊपर कर रहा है या कहीं ना कहीं इफ़ेक्ट हो रहे हैं, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ दिख रही है। सेलिब्रेशन का कार्ड आया हुआ है एंड यहाँ पर टोटले का कार्ड आया हुआ है, यहाँ पर शेयरिंग का। तो सेलिब्रेशन की एनर्जीज़ है आप लोग के बीच में, तो कुछ ऐसी सिचुएशन आगे के टाइम में आप लोग के बीच में बन सकती हैं जिसमें एक लाइक अच्छी एनर्जीज़, पॉजिटिव एनर्जीज़ आगे के टाइम में हो आपकी लाइक फ्यूचर में। तो इनकी एनर्जीज़ क्या हो रही है कि आपके पार्टनर की एनर्जीज़ इस समय आपको लेकर बहुत फीलिंग्स लव वाली हो रही है। उनके मन में मैंने बताया आपको लेकर बहुत ज़्यादा डर है, जिस डर को वो आपसे कह नहीं रहे हैं, आपको बता नहीं रहे हैं और रीयूनियन भी कर नहीं रहे हैं। कहीं कहीं तो रीयूनियन कर रहे हैं, बोल रहे हैं, अपनी बात बता रहे हैं, लेकिन कहीं कहीं मैं देख रही हूँ घुट रहे हैं, अपने मन की बात बोल नहीं पा रहे हैं, बता नहीं पा रहे हैं और एग्जॉशन में है और उनको डर है कि आप जो है वो कहीं ऐसा ना हो कि इन जब तक ये वापस आएँ चीज़ों को ठीक करके या फिर अपनी प्रॉब्लम को, तो आप इन्हें जो है आप अपनी लाइफ में मतलब अपने न्यू बिगनिंग ना हो जाए, आप अपनी लाइफ में आगे ना बढ़ जाओ। तो इस चीज़ का भी डर है क्योंकि ये कार्ड एक चीज़ यहाँ पर ये भी बता रहा है कि जो पार्टनर है वो आपसे मतलब उनका जो रिश्ता है या जो रिलेशनशिप है वो आपसे ही रखना चाहते हैं और जितना भरोसा जितना विश्वास ये आपके ऊपर करते हैं, इतना भरोसा इतना विश्वास ये किसी और के ऊपर नहीं कर सकते। तो यहाँ पर ये चीज़ें हैं। तो एक फंसाव भी महसूस कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी में। इस समय पर बहुत ज़्यादा फंसाव इनको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, काफ़ी ज़्यादा फंसाव, काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस आपके पर्सन को यहाँ पर मुझे फील हो रहा है, दिख रहा है, ठीक है। तो एनर्जीज आ रही, तो फंसाव तो है इनकी लाइफ में। और ये आपको लेकर देखो ये आपको लेकर ना कुछ चीज़ें ऐसी भी सोचते हैं क्योंकि क्योंकि पहले इनका रिश्ता आपके साथ था तो पहले इनको इतनी चिंता नहीं थी, पहले सारी चीज़ें ठीक थी और कंटिन्यू ही कर रहे थे आपके साथ, लेकिन बीच बीच में आ, कुछ चीज़ें आपके साथ ऐसी भी हुई होंगी, ये चीज़ आप नोटिस कीजिएगा कि कई बार आपके बीच में on off on off situation हुआ होगा, या कई बार आपने इनका जो स्वभाव है, जो इनका बिहेव है वो आपको बहुत अजीब सा फील हुआ होगा कि सडन अभी तो ठीक थे बट अभी क्या हो गया इनको, ये किस तरह का बिहेव करने लग गए, है ना। आ, मतलब नॉर्मल चीज़ें होते होते कुछ चीज़ें बिल्कुल मतलब इनकी ऐसी लगने लगी आपको कि जो अनएक्सपेक्टेड थी आपके लिए, ठीक है। ये चीज़ें भी लिव इन में रहे हो, कहीं कहीं दिख रहा है कि लिव लिव इन में रहे हो, साथ में रहे हो, मतलब लंबे समय से साथ में रहे हो, कहीं कहीं दिख रहा है बहुत लंबा समय एक साथ गुजारा है, तो अब आपके बिना आ, मतलब एक तरीके से लाइफ इनकी बहुत टफ हो गई है, क्योंकि आप लोग साथ में रहे हो, साथ में आपने एक साथ बहुत प्यार किया है, बहुत प्यार, इतना जिस जिसको बता भी नहीं सकते हैं। एक दूसरे को दिल से प्यार किया, दिल से, ट्रू फीलिंग्स। मैंने बोला ना आपको कि इस जगह पर इनकी फीलिंग्स ट्रू है, मतलब जैसा दिख रहा है ना आपको कि, क्योंकि आपकी एनर्जीज क्या हो रही है, मैंने आपको बताया स्टार्टिंग में कि कई चीज़ों में आपको ऐसा लगता है कि बहुत खुश हैं ये, ये तो खुश हैं, ये तो जी रहे हैं अपनी लाइफ, बात ही नहीं कर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं अपनी लाइफ में, घूम रहे हैं फिर रहे हैं, नहीं, लेकिन ऐसा नहीं है। ये वो एनर्जीज हो रही हैं जो कि कहीं ना कहीं आपके मन में इनके लिए आ रही हैं, बॉर्न हो रही हैं। और ये मैंने अभी आपको बताया कि कुछ लोग ऐसा हैं जो आपके रिश्ते को नहीं चाहते कि आपका रिश्ता ठीक हो, आपका रिलेशनशिप ग्रो करे आपके रिलेशनशिप में, या फिर आपके दिमाग में इनके लिए कुछ नेगेटिव थॉट्स आना शुरू हो जाए, आपके मन में ही इनके लिए कि आप ही इनको अपनी लाइफ से निकाल दो, बाहर कर दो कि नहीं ये तो मेरे लायक ही नहीं है, ऐसा आप सोचने लगो। और आप ऐसा कहीं कहीं आप सोच भी रहे हो, लेकिन ये आपकी ज़िंदगी में आना चाहते हैं आपके पार्टनर, और ये आपको बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, उनकी फीलिंग्स आपको लेकर बहुत लविंग है। तो ये इस समय सिचुएशन इस तरह की कंडीशन हो रही है आपको लेकर। ड्रीम्स भी बहुत देखे हैं, साथ में बहुत रहे हो, प्यार बहुत किया है, बातें बहुत की हैं, सपोर्ट करने के लिए सोचा है, कई बार लड़े भी हो, ऐसा नहीं है कि आप लड़े नहीं, ऐसा नहीं है, आप झगड़े भी झगड़े भी हो, लड़े भी हो, और कई बार उनका मूड भी स्विंग हुआ है जो कि अनएक्सपेक्टेड था, मैंने बोला आपको। तो वो कुछ ऐसी एनर्जीज थी जो खींच रही थी, कहीं ना कहीं डिस्टर्ब कर रही थी रिलेशनशिप को। और अब कम परमानेंटली काफ़ी टाइम से आप परेशान हो रहे हो, ये चीज़ दिख रही है। पर एनर्जीज आपकी पॉजिटिव हो, होंगी, ये चीज़ दिख रही है। कुछ और कार्ड्स ले लेती हूँ। सो यूनिवर्स का क्या मैसेज है आपके लिए, इस चीज़ को चेक करेंगे। यूनिवर्स क्या संदेश देना चाहते हैं आपको। लेकिन यूनिवर्स के मैसेज से पहले मैं आपको राशियाँ बताना चाहूँगी। राशियाँ हैं आपकी Aries, Scorpio, Pisces, Leo, Sagittarius, Gemini, Taurus, Virgo, Capricorn, Libra, Cancer, ठीक है, ये है आपकी राशियाँ। और अल्फ़ाबेट आपके पी एल है, के आर है, बी एस है, टी है, एफ है, ओ है, एन आई है, डी है, एच के है, एम एन है, एस आर है, वाई है, एल है, वाई है। तो ये अल्फ़ाबेट हो गए हैं। अभी यूनिवर्स का क्या संदेश है आपके लिए, यूनिवर्स का क्या संदेश है? ओके, सो एंजल का संदेश है आपके लिए और यहाँ पर जो नंबर है वो वन सिक्स है, यानी कि सेवन नंबर आया हुआ है। एंजल के मैसेज है प्रॉपर तरीके से। यूनिवर्स आपको संदेश दे रहे हैं कि वो आपके साथ जुड़े हुए हैं। यूनिवर्स आपको संदेश दे रहे हैं कि वो आपके साथ हैं। उनका आशीर्वाद, उनकी ब्लेसिंग आपके ऊपर है। कोई कुछ भी कर ले, लेकिन आपका रिलेशनशिप, आपका प्यार आपको मिलेगा। दूसरी चीज़, यूनिवर्स हमेशा उसके साथ होते हैं जो ट्रू होता है, जो ट्रू होता है। ट्रू इंसान को कोई पहचाने ना पहचाने, लेकिन यूनिवर्स ट्रू इंसान का, ट्रू पर्सन का साथ हमेशा देते हैं। आप ट्रू हैं, आपके प्यार में सच्चाई है, आपके प्यार में ट्रूनेस है। यहाँ पर जो एनर्जीज आपकी बन रही हैं, ब्लेसिंग एनर्जीज बन रही हैं, मतलब कहीं ना कहीं कोई कुछ भी कर ले, मैंने बोला आपको, है ना, कोई भी आपको दूर करने की कोशिश करे आपके पार्टनर से, कोई भी आपके लिए प्रॉब्लम्स क्रिएट करे आपके करियर में, आपके लव में, आपकी मैरिज में, आपके रिलेशनशिप में, लेकिन आपको अलग नहीं कर सकता, आपको दूर नहीं कर सकता आपके पार्टनर से, क्योंकि आपके पार्टनर में जो संदेश जा रहा है, जो संदेश ईश्वर की तरफ से जा रहा है, उस संदेश में ईश्वर आपके पार्टनर को यही संदेश दे रहे हैं कि आप सच्चे हो। तभी आज आपके पार्टनर का मन आपके लिए इतना परेशान है। इतनी दूर होने के बाद भी, इतनी दूरियां होने के बाद भी आपके जो पर्सन है वो सिर्फ और सिर्फ उनके मन में आपके लिए पॉजिटिव फीलिंग्स हैं। आपसे रिलेशनशिप वो दोबारा से रखना चाहते हैं, तोड़ना नहीं चाहते हैं। इस समय भी वो आप ही के बारे में सोच रहे हैं जब आप रीडिंग देख रहे हो करंट में, इस समय जब भी आपको मिल रही है, है ना, और वो आपके साथ अपनी लाइफ को बिताना चाहते हैं। तो जब इतनी बातें होने के बाद भी, इतनी नेगेटिव एनर्जीज होने के बाद भी आपके पर्सन के मन में आपके लिए सच्चाई है, आपके पर्सन के मन में आपके लिए अच्छाई है, उनके मन में आपके लिए प्यार है। आज वो इतनी दूर होने के बाद भी आपके बारे में सोच रहे हैं। वो क्या चाहते हैं कि वो आपको अपनी लाइफ में लेकर आना चाहते हैं, है ना। एफर्ट्स डाल रहे हैं, मन में पॉजिटिव थॉट्स हो रहे हैं उनके। तो ये चीज़ें उनको मन में एक भय है, मैंने बोला ना आपके पार्टनर के मन में एक भय है कि आप कहीं ना छोड़ के ना चले जाओ। आज इनके मन में इतना भय क्यों है, क्यों आप ना उनसे दूर हो जाओ, क्यों इतना घुट रहे हैं? क्योंकि वो आपकी, उन्होंने आपकी अच्छाइयाँ देखी, आप उन्होंने आपके प्यार को देखा, अंदर ही अंदर आज इतना सफोकेशन हो रहा है उनको, है ना, इतना ज़्यादा दूर होने के बाद भी, इतने आप लोग के बीच में झगड़े होने के बाद भी, दूरियां, मिसअंडरस्टैंडिंग सब कुछ होने के बाद भी उनके मन में जो प्यार आ रहा है वो क्यों आ रहा है? ईश्वर की कृपा से, है ना, ईश्वर की कृपा से, आपकी अच्छाई से, आपकी ट्रूनेस से, आपके ट्रू लव से। तभी तो आज उनके मन में जो आपके लिए चेंजेस है, इनको डर है कि आप ना चले जाओ उनको, आप ना मूव ऑन कर लो उनसे। इस चीज़ का उनको भय है, इस चीज़ का उन्हें फियर है, है ना, क्योंकि वो आपसे प्यार करते हैं और वो नहीं चाहते कि आप किसी की भी मतलब रिलेशनशिप में जाओ या आप किसी भी न्यू बिगिनिंग में चले जाओ।
क्योंकि वो आपको खोना नहीं चाहते। आपको खोने के डर से आपके पार्टनर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में, ट्रू फीलिंग्स हैं। तो ये एनर्जीज़ यहाँ पर यूनिवर्स की तरफ से ही है ना, पूरी तरीके से ब्लेसिंग है यूनिवर्स की। तो ये एनर्जीज़ यहाँ पर दिख रही है मुझे। So I hope so connect की होगी मेरी ये Tarot card reading energies आपके पार्टनर की आपके लिए और उनकी और आपकी फीलिंग्स। तो अगर आपको आ, कमेंट करके बताइएगा कितना रेजोनेट किया है आपने। और पर्सनली अगर आपको मेरे से बात करनी है, Tarot card reading लेनी है, तो आप बिल्कुल बुक कर सकते हैं। नंबर मेरा वीडियो पर है, इस वीडियो के नंबर पर मैसेज कीजिएगा। कोई भी कॉल ना करे, क्योंकि बहुत सारे लोग कहते हैं मैम मैं कॉल कर रही हूँ, कॉल कर रहा हूँ, आप रिप्लाई दीजिए। नहीं, कॉल कोई भी रिसीव नहीं कर पाएगा, बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल होता है, कॉल नहीं, केवल अपॉइंटमेंट कॉल ही ली जाती है। तो इसलिए मैसेज कीजिएगा, अपॉइंटमेंट बुक कीजिएगा, देन बात कीजिएगा। And take care, bye bye.